नमस्कार मेरी दिखनायक जहवा लाइव में आपका स्वागत है इस वक्त हम मौझूद है राणापूर के महत्मा गांधी मार्क पर आप मेरे पिशे देख सकते हैं कंटेन्मेंट जोन है लगबग पिछले महीने की दो तारिक से कंटेन्मेंट जोन बना गया था और आज एक म ऐसी की जबस्द करेंगे है एक महीना लगबग हो गया तकरीबन आर्थिक स्तेटी बिगर रही और जो आखरी पेसे वहारी महसे और वह बी अच्छा एक पुछना चाहूंगा थोड़ा सभी आजाईएं आपने जिम्मदार लोगों से बात कियोगी आपने सांज्ष से तहसी बात कियोगी उनका क्या कहिना है को सब्सक्राइब करतो हुआइज पोन से बात चाहिए और भी लिया अजोना पर और और वह फोलाने के जिए को लिख कर दे दीजिए कि मरीज नहीं आएंगे या आएंगे अब यह कोई बात होती है आज हम एक महले को टार्गेट बना रखा प्रसासन ने आखिर प्रसासन क्या चाहती है इस महले को क्या चाहती है हमारा यही पूरा विरोध है और निवेदन भी है सब का कि इस महले का क्या चाहती है और क्या नहीं नहीं ले रहे हैं आज हमें आज हमें यह महला खुलना चाहिए अगर नहीं खोलेगी प्रसासन तो हम यह उखाड के दंतमंडल फेक देंगे और हमारी हमारी दुकाने हमारी नहीं को प्रसासन को समझ वह तो आपको यह क्यों लग रहा है कि आपके साथ प्रसासन भेद्पूर्ब काहड़े कर रहा है क्यों भीर मरीज निकले कांटेंड में एर्या का दाएरा वहां पे सिमित रखा गया दो आतीन मकान को बना गया और यहां पर लगबग सो मकानों को पूरा मोहले को सील किया गया है तो हमें यह लगता है कि कहीं न कहीं हमारे साथ बैद्बाव हुआ है अच्छा इनका कहिना है कि इनके साथ बैद्बाव किया जा रहा है इनके पूरे पूरे एरिया को सील किया जा रहा है और इनकी हो रहा है और बडिष्य जेगा जो सुबाellt भी मतलब केस है वहां सील एया पूरा महूला हो पूर्वागा पूरा भाजार सील कर ठहर और बड़ी समस्या नहीं है कं ढूत हो गई सुछ ना चाहते हैं को नहीं खोड़ नेशा है हमारे साथ एसा अधैन Staat क्यों हो रहा है है इसका हमें जल्दी जल्दी मीशाया है या इपके लोगों को ये बेपारी वर्ग काफी दिनों से परशान हो रहा है और मेरी सासन से निवेदन है कि जल्दी से जल्दी ये कंटेनमेंट एरिये को मुक्त किया जाए और इनके बेपार परभावित हो रहा है और आए दिन बेपारी लोग परशान हो रहा है तो सासन को भी चाहिए कुछ नि पुरे प्रियास रहेंगे हमारी नगर की जनता परेशान ना हो और हमारा पहला प्रियास यह रहेगा कि हम जल्दी से जल्दी कलेक्टर महदे से इस बात को लेकर आउगद कराएं और आज ही हम कलेक्टर महदे से मिलेंगे और हमारे यह जो बंदु है व्यापारी बंदु है इनका जो नुकसान हो रहा है उसकी जल्दे से जल्द उनकी दुकाने चालू है उनका जो नुकसान हो रहा है जल्दी से जल्दी उनकी भरपाई हो और साथ ही मेरे सभी मतलब सभी जो लगाए गए हैं एरिया हैं कंटेर एरिया हैं उनमें कुछ लोगों के घर सील हुए लेकिन अपना मार गई है फूरा मार्ग सील कर रखा एक महीने एक महीने से उपर हो गया है और हमारे सभी व्यापारिक बंधु परेशान है तो में कलेक्टर हो देसे इस और आउगत करा परसासन को जो समय समय पर गाइडलाइन उन्होंने जो डिसाइड की और हमें जो निर्देश मिले उनके अनुसार हमने एमजी रोड को कंटेर्मेंट किया था और इसमें क्या लगातार केस्क बढ़ते जाने से इसका कंटेर्मेंट एरिया तारीक भी बढ़ते गई और उस उनने मात्मागानी मार के लोगों की समस्याओं को सुना यहाँ पर प्रसासन का अगर प्रसासन उनकी बात नहीं मानता है तो आज साम तक वे कुछ इस पर एक्षन लेंगे कुछ कारवाई करेंगे और हो सकता है उनका कहिना कि हम यह जो बेरिकेट्स लगे हैं जिसके द्व कर अपने लिए राष्टा साफ कर सकते हैं यह समय देखना दिल्चस होगा कि आखिर प्रसासन क्या करता है और इन्हें इस से मुक्ती मिल पाती है या नहीं एसी ख़बरों के लिए बने रहे जहवा लाइव के साथ और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निक् एंदभाई